Hello friends, welcome to my YouTube channel large animal vet. बकरियों में Deworming रिपीट कब करनी है और कौन सी दवा से करनी है, ये सवाल जो है ये बहुत सारे पशुपालकों के मन में बहुत बार आता है। और ज़्यादातर पशुपालक जो है जो बकरियां पालते हैं तो वो Deworming तब करते हैं जब बहुत ही ज़्यादा परिस्थिति गंभीर हो जाती है। जैसे कि बकरी को बहुत पतले दस्त हो गए हैं, बकरी बहुत उसका वेट लॉस हो गया है, या उसमें बार बार आफरा आ रहा है, बार बार उसको दस्त लग रहे हैं, तभी हम Deworming करते हैं। लेकिन ऐसा करना बिल्कुल ही गलत है। बकरियों की Deworming प्रॉपरली हमें समय पर करती रहनी चाहिए। इसके अलावा हम ना तो बकरी का वेट गेन कर सकते हैं, ना तो उससे अच्छा मिल्क ले सकते हैं और ना ही उससे हम अच्छा रिप्रोडक्शन ले सकते हैं, मतलब कि अच्छे बच्चे जो है उससे हम नहीं ले सकते हैं। तो आज का जो हमारा विषय है तो वो यही है कि बकरियों की Deworming हमें रिपीट कब करनी चाहिए, कौन सी दवाओं का इस्तेमाल करना चाहिए, कितनी मात्रा में करना चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल वाला आइकन दबाकर ऑल वाला ऑप्शन भी क्लिक करें ताकि भविष्य में आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो सबसे पहला सवाल ये आता है कि बकरी के बच्चे जब पैदा होते हैं तो उनका Deworming हमें पहला Deworming कब करना चाहिए। तो पहला Deworming जो है वो तीन से चार हफ्ते बाद, यानी कि इक्कीस दिन बाद या फिर एक महीने के बाद हम उसकी पहली Deworming कर सकते हैं। तो वहाँ पर सबसे अच्छा जो डीवर्मर होता है तो वो होता है अल्बेंडाजोल, जैसे कि अल्बोमार नाम से हमें मार्केट में जो सस्पेंशन मिलता है। तो उसके बाद जब तक बच्चा छः महीने का नहीं हो जाता है तो हमें हर एक महीने पर उसकी Deworming करनी होती है। और छः महीने के बाद बारह महीने तक ये जो पीरियड होता है तो उसमें दो महीने में एक बार हमें उसकी Deworming करनी होती है। और जब एक साल बाद, मतलब कि एक साल से बड़ी जो बकरी होती है या बकरा होता है, तो उसकी साल भर में हमें कम से कम तीन बार तो भी Deworming करनी चाहिए। तो ये होता है Deworming का प्रॉपर तरीका। तो अब Deworming जो है तो कभी भी हमें एक ही दवाई से नहीं करनी चाहिए। जैसे कि अगर हम बच्चे की Deworming कर रहे हैं तो हम जब बच्चा पैदा होता है तो बकरी के बच्चों के हम बच्चे के लिए हम जो Deworming करते हैं तो एक महीने से लेकर छः महीने तक हर महीने उसकी Deworming करनी होती है। तो वहाँ अगर हम पहली बार अल्बोमार से Deworming करते हैं तो दूसरी बार हमें दूसरी बार या तीसरी बार हमें जो दवा होती है Deworming की उसको चेंज करने की ज़रूरत होती है। तो ऐसा करने से क्या होगा कि जो इंटरनल पैरासाइट्स होते हैं, जो पेट के कीड़े होते हैं, अगर हम एक ही दवा का बार बार इस्तेमाल करेंगे बकरियों में तो वो उसको रेजिस्टेंट हो सकते हैं। तो इसीलिए अगर हम पहली बार अल्बेंडाजोल से Deworming करते हैं तो दूसरी बार फेनबेंडाजोल से Deworming करनी चाहिए, तीसरी बार ऑक्सीक्लोजनाइड लेवामिसोल से करनी चाहिए, चौथी बार किसी और से यानी कि आइवरमेक्टिन से करनी चाहिए। तो इस तरह से अगर हम डीवर्मर को चेंज करते रहते हैं तो उससे क्या होगा कि जो पैरासाइट्स है, इंटरनल पैरासाइट्स है, वो कभी भी रेजिस्टेंट नहीं होंगे और हमें अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो बहुत बार क्या होता है कि हम कंटिन्यूअसली अगर बकरी बारह महीने की है तो उसको जैसे कि मैंने बोला कि उसको हमें साल भर में तीन बार Deworming कर लेनी चाहिए, कम से कम चार महीने में एक बार उसकी Deworming करनी चाहिए। तो पहली बार अगर हम अल्बोमार इस्तेमाल करते हैं तो दूसरी बार हमें फेनबेंडाजोल का इस्तेमाल करना चाहिए, तीसरी बार हमें ऑक्सीक्लोजानाइड लेवामिसल का इस्तेमाल करना चाहिए। तो इस तरह से हमें Deworming करनी चाहिए। और जब हम खास करके बकरियों में समस्या दिखने लगती है, जैसे कि बार बार दस्त होने लगते हैं, आँख से पानी आने लगता है, कीचड़ आने लगता है, बकरी का वेट लॉस होने लगता है, या उसका स्किन कोट जो है, हेयर कोट जो है वो रफ होने लगता है, तब हम खास करके उसकी Deworming करते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, हमें रेगुलरली बकरियों की Deworming करनी चाहिए और रेगुलरली जो डीवर्मर है उसका चेंज करना चाहिए, उसको चेंज करते रहना चाहिए, तभी हमें Deworming के अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, बकरियों में अच्छा वेट गेन होगा, उसकी हेल्थ अच्छी रहेंगी और उसके पेट में कीड़े भी नहीं रहेंगे। तो मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।